दोस्तों, भारतीय पॉलिटिक्स और भारतीय दलित समाज हमेशा एक दूसरे के पूरक रहे हैं। जैसे कि त्यौहार टाइम टू टाइम आते रहते हैं भारत में, वैसे ही दलित समाज का मुद्दा भी कुछ ना कुछ टाइम के बाद गर्मा जाता है या कुछ ना कुछ ऐसी हलचल हो जाती है जिसमें दलित समाज को उजागर किया जाता है। तो आज कुछ ऐसी फिल्मों के बारे में बात करेंगे जो आपके दिल को झकझोर के रख देंगी। मूवीज़ ऐसी कि आपको मज़ा आ जाएगा। दलित समाज पर बनी ये फिल्में हमारी राजनीति, हमारी संस्कृति और हमारे समाज को उजागर करती हैं। एक ऐसा काला सच जो सबको सामने से दिखाई नहीं देता, लेकिन फिर भी वो चल रहा होता है और हमारी सभ्यता पर भी एक गहरा क्वेश्चन मार्क छोड़ के जाएंगी ये फिल्में, आपको सोचने को मजबूर कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस लिस्ट में जो पहले नंबर पे मूवी आती है उसका नाम है pariyerum perumal, जो कि तमिल भाषा की मूवी है, हिंदी में डब की जा चुकी है, YouTube पे आपको आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों, मुझे दो फिल्मों ने बहुत ज़्यादा बेचैन किया। जो पहली फिल्म थी वो हॉलीवुड की थी, no country for old man, और दूसरी है Pariyerum Perumal. No country for old man, इस हॉलीवुड फिल्म ने विलम के रूप में जो खौफजदा किया था कि कोई आदमी बिना चीखे चिल्लाए या भयावह हरकत किए बिना कैसे किसी को डरा सकता है, उसका नमूना यहाँ विलन बने हावियर बार्डन ने दिया। और दूसरी फिल्म थी mari selvaraj की डेब्यू फिल्म pariyerum perumal. कोई भी किस हद तक शोषण झेल सकता है, दब सकता है, बेइज्जत हो सकता है, फिल्म की इसी बात ने उन्हें बेचैन कर दिया। जब फिल्म के लीड किरदार परियेरम को हर मुमकिन तरीके से नुकसान पहुंचाया जाता है, क्या शारीरिक और क्या मानसिक। लेकिन फिल्म की सबसे अच्छी बात है, पेरियरम खुद को ऊंची जाति का प्रतिनिधि समझने वालों से ऊंचा उठकर दिखाता है, अपनी लड़ाई खुद लड़ता है, किसी के आगे हाथ जोड़कर गर्दन नहीं झुकाता, उम्मीद जगाता है कि बदलाव हाथ उठाने से नहीं बल्कि कलम उठाने से आएगा। बेहद डार्क मूवी है, लेकिन इसके ख़त्म होने पर आपका मन खराब नहीं होगा। यही है mari selvaraj का कमाल।
और दोस्तों, जो नेक्स्ट मूवी है उसे हम नेक्स्ट पार्ट में रिलीज़ करेंगे, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि वीडियो बहुत बड़ी हो और आपको देखने में असहज महसूस हो। तो हम पांच पार्ट्स में जो ये मूवीज़ हमारी दलित समाज पे बनी है इनको डिवाइड करेंगे। तो नेक्स्ट मूवी देखने के लिए चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और इंतज़ार करिए नेक्स्ट मूवी का, यानी नेक्स्ट वीडियो का, जो कि 2021 में मूवी रिलीज़ हुई है, जो वास्तव में आपको झकझोर के रख देगी। दलित समाज पर बनी सबसे अच्छी मूवी, जिस पे राजनीति भी काफ़ी हुई, लोगों ने जो बड़े बड़े क्रिटिक्स हैं उन्होंने कुछ नहीं बोला उस पर, तो उस पर हम बोलेंगे और बताएंगे कि कितनी अच्छी अच्छी मूवीज़ हमारे समाज में बनी हुई हैं, लेकिन कुछ पॉलिटिक्स गतिविधियों के कारण सबके सामने खुल कर के नहीं आ पाती हैं। तो देखने के लिए तैयार हो जाइए, अच्छी अच्छी मूवीज़, अच्छे अच्छे कंटेंट वाली मूवीज़। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, कमेंट कर दीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।